ओम नमः शिवाय, जय माता रानी। दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel vrat tyohar totke। मैं हूं आपके साथ rimjhim sharma. दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ guru pradosh vrat का महत्व और guru pradosh vrat हमें क्यों करना चाहिए, इस दिन व्रत धारण करने से हमें किन पुण्य फलों की प्राप्ति होती है और किन व्यक्तियों को गुरु प्रदोष का व्रत धारण जरूर करना चाहिए। इस दिन कुछ खास उपाय हैं दोस्तों जो हमें अपनाने चाहिए। ये सभी जानकारियां इस एक वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं। संपूर्ण जानकारियों के लिए वीडियो अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, हम सभी जानते हैं हर मास में दो बार pradosh vrat मतलब कि त्रयोदशी का व्रत पड़ता है, एक कृष्ण पक्ष का और दूसरा शुक्ल पक्ष का। और जैसा कि मैं बता रही हूं, जो ये उपाय और जो महत्व मैं बता रही हूं इस बार guru pradosh vrat का आपको बता रही हूं, क्योंकि दोस्तों pradosh vrat हर वार के मुताबिक उसका जो फल होता है वो बदल जाता है। जैसे कि अगर त्रयोदशी की तिथि सोमवार को आती है तो वो सोम प्रदोष हो जाता है, जिसका फल अलग होता है। अगर मंगलवार के दिन pradosh vrat पड़ता है तो उसे हम भौम प्रदोष कहते हैं। इसी प्रकार से अगर बृहस्पतिवार के दिन pradosh vrat पड़ रहा है तो इसे हम गुरु प्रदोष कहते हैं। शनिवार के दिन पड़ने वाली त्रयोदशी तिथि को हम शनि प्रदोष के नाम से जानते हैं। और इस दिन का दोस्तों महत्व कुछ कुछ अलग हो जाता है, जैसे अलग अलग फलों की प्राप्ति होती है, अलग अलग कामनाओं से भगवान भोलेनाथ के सबसे प्रिय इस व्रत को हम धारण कर सकते हैं। हम सभी जानते हैं त्रयोदशी की तिथि भगवान शिव शंकर को बेहद प्रिय है। इस दिन वो बेहद प्रसन्न रहते हैं। और त्रयोदशी की तिथि pradosh vrat दोस्तों जो हम करते हैं, इस दिन अगर प्रदोष काल में विधि विधान से भोलेनाथ की पूजा आराधना जो भी व्यक्ति करता है उसकी समस्त मनोकामनाएं भोलेनाथ जरूर पूर्ण करते हैं। तो ऐसे में दोस्तों जब भी pradosh vrat गुरुवार के दिन पड़े तो आपको यह व्रत क्यों रखना चाहिए। देखिए, आजकल बहुत बड़ी एक समस्या होती है विवाह शादी में बाधाएं आना। कई ऐसे युवती युवतियां हैं जिनकी विवाह में देरी आ रही है, विवाह उनका अकारण टलता जा रहा है और जो उम्र है वो लगातार बढ़ती जा रही है। तो ऐसे में हो सकता है कि उनकी कुंडली में ग्रह दोष हो, विवाह के लिए जो योग्य ग्रह होते हैं जैसे शुक्र, गुरु, इसकी स्थिति सही नहीं हो तो लाख कोशिशों के बावजूद भी विवाह में देखिए बाधाएं आएगी ही। तो ऐसे में अगर आप प्रदोष के दिन, गुरु प्रदोष के दिन कुछ सरल सटीक उपाय कर लें तो विवाह संबंधी ऐसी बाधाएं दूर हो जाती हैं। गुरु प्रदोष के दिन दोस्तों संतान प्राप्ति में अगर बाधाएं हैं तब भी आपको उपाय अपनाने जरूर चाहिए। अब मैं आगे आपको एक एक कर कुछ उपाय बताती हूँ जो सरल है।
और यहाँ पर एक और बात, अगर आप pradosh vrat करते हैं तब भी इन उपायों को अपना सकते हैं, और अगर आप pradosh vrat नहीं करते तब भी त्रयोदशी की तिथि में आपको इन उपायों को विधि विधान से अपनाना चाहिए। इसका भी उतना ही फल आपको प्राप्त होता है। दोस्तों, अगर आप गुरु प्रदोष का व्रत कर रहे हैं तो अन्य प्रदोष व्रतों की तरह ही इस दिन की भी पूजा आराधना आपको रखनी है। सुबह प्रातःकाल उठ करके आप नित्य क्रियाओं से निवृत्त होकर के साफ स्वच्छ वस्त्र पहनेंगे। गुरु प्रदोष का व्रत आप कर रहे हैं तो इस दिन हल्के पीले रंग के वस्त्र धारण करें। सुबह उठकर स्नान करने के बाद में हमें हाथ में थोड़ी सी चावल, एक सिक्का जल और एक फूल लेकर के व्रत का संकल्प ले लेना चाहिए। इसके बाद में पूरे विधि विधान से आपको guru pradosh vrat के दिन भी शिव परिवार की पूजा करनी है। दिन भर pradosh vrat में निराहार रहा जाता है, मतलब कुछ भी भोजन नहीं किया जाता है। सुबह की पूजा के बाद अब अगर आप चाहें तो जल का, कई लोगों को चाय पीने की आदत होती है तो ऐसा आप कर सकती हैं। इसके बाद में शाम को देखिए संध्याकालीन पूजा होती है, वो भी प्रदोष काल में, त्रयोदशी की तिथि में भगवान शिव की। तो शाम में आपको पूरी तरीके से, आप चाहें तो पंचोपचार, दशोपचार, जिस विधि से आप चाहें पूजन कर सकते हैं। अब दोस्तों प्रदोष काल, बहुत बार लोग पूछते हैं कि प्रदोष काल का समय, तो आप मोटा मोटी यही जान के रखिए, हालांकि शहर के हिसाब से समय दो चार मिनट का बदल जाता है। सूर्यास्त के 45 मिनट पहले से लेकर सूर्यास्त के 45 मिनट बाद तक के समय को प्रदोष काल कहते हैं। तो इसे डेढ़ घंटे के समय में आपको त्रयोदशी की तिथि में प्रदोष काल में ही भगवान शिव की, उनके परिवार की पूजा आराधना करनी है। हर pradosh vrat की अलग कथा होती है, तो आपको इस दिन गुरु प्रदोष की कथा सुननी है। भगवान की पूजा में आप बेलपत्र, धतूरा, आंकड़े के फूल, जो उनको प्रिय फूल हैं वो जरूर आप रखें, कम से कम ना मिल सके तो सफेद फूल और बेलपत्र तो आपको पूजा में जरूर रखने चाहिए। भोलेनाथ को दूध से बनी मिठाइयों का भोग हम लगाते हैं pradosh vrat के दिन, तो आप ऐसा ही करें। guru pradosh के दिन भी उनकी पूजा में आप उन्हें सफेद खीर आप लगा सकते हैं भोग में, या दूध से बनी अन्य मिठाइयों का भोग भी आप लगा सकते हैं। अब दोस्तों इस दिन विवाह शादी में जो बाधाएं हैं उसे दूर करने के लिए अगर आप व्रत धारण कर रहे हैं तो इस दिन आपको विशेष पूजा आराधना केले के वृक्ष के करनी है। वहीं पर आपको बृहस्पति देव का आह्वान कर उनकी पूजा करनी है। आपको इसमें क्या करना है कि सूर्योदय के बाद जब सुबह की आप पूजा करेंगे तो पीतल का एक लोटा ले लें, उसमें जल भर लें, हल्दी, गुड़ और थोड़ी सी चने की दाल डाल करके केले के जल में अर्पित करें और कच्ची सूत को हल्दी से रंग करके केले के पेड़ के तने पर सात बार फेरे लगाते हुए अपनी कामना कहते हुए लपेटें। इसके बाद में वहीं पर गाय के घी का एक दीपक जलाएं और पीले रंग के आसन पर बैठ करके आप वहां पर भगवान बृहस्पति देव की आराधना करें। अगर आप बृहस्पति स्रोत का पाठ कर सकते हैं 7 बार तो आपको ये जरूर करना चाहिए गुरु प्रदोष के दिन में, क्योंकि विवाह शादी से संबंधित खास तौर पर लड़कियों की अगर कोई दिक्कतें हैं तो ये एक रामबाण उपाय है दोस्तों जो आपको अपनाना चाहिए। घर वापस जब आप लौटेंगे पूजा इस विधि से करके तो केले के पेड़ की जड़ से थोड़ी सी मिट्टी लेकर आप लौटे, उसका तिलक आप वहीं पर कर सकते हैं और मिट्टी से आप आगे भी तिलक करते रह सकते हैं हर रोज सुबह पूजा के बाद। इस उपाय की करने से शीघ्र विवाह का जो द्वार है, जो मार्ग है, वो प्रशस्त होता है, खुलता है। तो आपको ये उपाय करना चाहिए गुरु प्रदोष के दिन। ध्यान रखिए, इस दिन अगर आप पीले वस्त्र ही पहनते हैं तो बहुत अच्छा होता है। अब दूसरा उपाय, संतान प्राप्ति के लिए जो लोग गुरु प्रदोष करते हैं उन्हें क्या करना चाहिए। जिन भी दंपतियों के विवाह को लंबा समय हो गया है, संतान प्राप्ति नहीं हो रही है और वो गुरु प्रदोष का व्रत संकल्प से इसी इच्छा पूर्ति के लिए रखते हैं, तो इन्हें इस दिन किसी ऐसे शिव मंदिर में जाना चाहिए जहां पूरा शिव परिवार मौजूद हो। मतलब वहां शिव जी के अलावा माता पार्वती, गणेश, कार्तिकेय, नंदी जी की भी मूर्तियां हो। और ऐसे शिव मंदिर में आप पूजन की, जो भी शिव पूजन की सामग्री होती है, आप लेकर जाएंगे। इस दिन खास क्या लेकर जाएंगे, आप जो दूध से अभिषेक करेंगे भगवान का, उसमें थोड़ा केसर जरूर डालें। केसर के धागे थोड़े पहले डाल दें आप, वो उसमें घुल जाएं और उसी जल से शिव जी का आपको गुरु प्रदोष के दिन अभिषेक करना है। बाकी परिवार की भी विधि विधान से माता की भी आपको पूजा करनी है। इसके बाद में शुद्ध घी का एक दीपक लगा करके गणपति संतान स्त्रोत का पाठ करना है। आप सफेद मिठाई या पीली मिठाई का भोग भी लगा सकते हैं इस दिन, गुरु प्रदोष के दिन। इस उपाय के करने से शीघ्र संतान सुख मिलता है दोस्तों। तो ये दो उपाय इस वीडियो में मैंने आपको बताए हैं। गुरु प्रदोष अगर आप करते हैं इन दोनों मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए, चाहे वो शादी विवाह की अड़चनों को दूर करने के लिए, दाम्पत्य जीवन खुशहाल करने के लिए या संतान प्राप्ति के लिए, तो ये दोनों एक रामबाण सधे हुए उपाय हैं जिसका फायदा, जिसका पुण्य फल आपको बहुत जल्द मिलता है और आपके संतान प्राप्ति की इच्छा हो या शादी की अड़चने हो वो दूर हो जाती है। देखिए, वैसे तो साल में बहुत ज्यादा आपको गुरु प्रदोष व्रत नहीं मिलेंगे, लेकिन जितने भी मिलते हैं, अगर आप संकल्प लेते हैं कि आपको सिर्फ गुरु प्रदोष व्रत करना है तो आप इसी विधि विधान से गुरु प्रदोष के दिन पूजा करेंगे। अगर आपने सभी प्रदोष व्रतों का संकल्प लिया हुआ है तो आप लगातार करेंगे, और अगर गुरु प्रदोष का लिया है तो जब जब गुरुवार के दिन pradosh vrat पड़ेगा तब तब आप इस पूजा विधि से भगवान की पूजा आराधना करेंगे। गुरु प्रदोष के दिन भगवान विष्णु की भी विशेष पूजा आराधना करनी चाहिए, तो आप इस दिन उनके निमित्त भी विशेष पूजा जरूर करें अपनी इच्छा पूर्ति के लिए।
उम्मीद करती हूँ वीडियो में दी गई ये सभी जानकारियां आपके लिए उपयोगी साबित होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो जरूर LIKE कीजिएगा, आगे अपने दोस्त, परिवार, मित्रजनों तक जरूर शेयर कीजिए। चैनल पर अगर नए आए हैं दोस्तों तो इसी प्रकार की समस्त पूजा पाठ, व्रत त्योहारों की, उन पर की जाने वाले उपायों की जानकारियां आपको आपके अपने यूट्यूब चैनल vrat tyohar totke पर प्राप्त होते रहते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन प्रेस करके रखें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो शेयर करूं वो सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता रानी, हर हर महादेव।